अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम Syed Aun है, आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। हाजिर हूँ आपके सामने ट्रेडिंग कोर्स सीरीज़ की एक नई वीडियो के साथ कि जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं candlestick patterns, यानी जो price chart, candlestick price chart है उसके ऊपर मुख्तलिफ कैंडल्स की शक्लों का बेसिकली मतलब क्या होता है। तो आज basically I want to build on this, मैं एक बेस बनाऊंगा आपकी कैंडल्स की मुख्तलिफ शक्लों का क्या मतलब है, मार्केट में इनका इम्पैक्ट इफेक्ट क्या होता है, क्या इंडिविजुअल कैंडल्स की शक्लें रोल प्ले कर सकती हैं मार्केट के सिग्निफिकेंटली ऊपर या नीचे जाने में, या फिर ये मुख्तलिफ कैंडल्स की शक्लों को किसी की लेवल के ऊपर आना चाहिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर आना चाहिए, ट्रेंड की डायरेक्शन में कीमतों के मूव होने का क्लू अगर ये दें, ट्रेंड के ख़िलाफ़ कीमतों के मूव होने का क्लू दें, तो इन सारी चीज़ों को you know एक ब्रॉडर लेवल के ऊपर आज की इस वीडियो में थोड़ी देर में स्क्रीन शेयर करके किसी भी मार्केट के प्राइस चार्ट पर जाके हम डिस्कस डिस्कस करेंगे। मजीद फिर तीन चार इंपॉर्टेंट कैंडल्स की शक्लें हैं कि जो एट टाइम्स बड़ी ज़बरदस्त ट्रेड्स आपको देती हैं, बड़ा ज़बरदस्त आपको एनवायरनमेंट उसमें, उसको फिर आने वाली वीडियोस में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। I hope आपको मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है इस पूरी सीरीज़ का, जो ट्रेडिंग कोर्स के अंदर मैं आपके लिए डिफरेंट वीडियोस लेके आया हूँ, कंसेप्चुअल बातें, कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स ट्रेडिंग मार्केट्स के, खास तौर पे प्राइस एक्शन ट्रेडिंग से रिलेटेड आसान उर्दू हिंदी ज़बान में आपको मैं ये डीकोड करके इन चीज़ों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। कॉन्टेंट एंड पे पसंद आए आपको वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। आए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और चलते हैं प्राइस चार्ट्स के ऊपर। चलें जी, आ, अपनी स्क्रीन पे आप गोल्ड मार्केट का डेली प्राइस चार्ट देख रहे हैं। ये क्लास हम रिकॉर्ड कर रहे हैं नवंबर 2023 में। बेसिकली कॉन्सेप्ट आपने क्या समझना है कि देखो कैंडल्स की जो मुख्तलिफ शक्लें हैं वो हमें आ, बता रही होती हैं कि किसी पर्टिकुलर टाइम के ऊपर ये मार्केट बुलिश है, यानी बुलिश डोमिनेंस इस मार्केट में है, या बेरिश डोमिनेंस इस मार्केट में है, यानी बायर्स आर विनिंग और सेलर्स आर विनिंग। अब कुछ मखसूस कैंडल्स की शक्लें हैं कि जिन शक्लों के रेलेवेंट इंपॉर्टेंट एरियाज पे आने से हमें मार्केट का किसी एक डायरेक्शन में मूव होने का क्लू मिल जाता है। सबसे पहली चीज़ ये याद रखनी है कि इन कैंडल्स की शक्लों का फ़ायदा है जब आपने मार्केट को स्ट्रक्चर कर लिया हुआ है, यानी ऐसे नहीं है कि आपको नहीं पता कि मार्केट का ट्रेंड क्या है, आपको नहीं पता कि सपोर्ट रेजिस्टेंस एरियाज कौन से हैं और आपने बस प्राइस चार्ट ओपन किया, बुलिश कैंडल बनी तो आप बाय कर रहे हो, बेरिश कैंडल बनी तो आप सेल कर रहे हो। नहीं, होता बेसिकली क्या है कि जैसे हमारी जो अप्रोच है, हम ट्रेंड फॉलोइंग ट्रेडिंग करते हैं कि जिसका मतलब है किसी भी मार्केट के प्राइस चार्ट पर जाके सबसे पहले तो हम देखते हैं कि शॉर्ट टर्म ट्रेंड क्या है, और short term long term trend के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है कि लॉन्ग टर्म ट्रेंड होता है तीन महीने से anything between six months to one year, यानी छः महीने और एक साल का प्राइस डेटा जूम आउट करके आपके पास आपको लॉन्ग टर्म ट्रेंड पता लग रहा है मार्केट का। शॉर्ट टर्म ट्रेंड जो है वो एक महीने से छः महीने तक का प्राइस डेटा आपके पास जो है वो शॉर्ट टर्म ट्रेंड आपको बता रहा है। और एज स्विंग ट्रेडर्स ट्रेंड की डायरेक्शन में जो हम स्विंग ट्रेडिंग कर रहे होते हैं उसके लिए हमें शॉर्ट टर्म ट्रेंड चाहिए होता है जो एक महीने से छः महीने तक का प्राइस डेटा होता है। अब उस ट्रेंड को सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करना इंपॉर्टेंट है कि आपको पता हो कि जिस वक्त आपने मार्केट के प्राइस चार्ट को ओपन किया, बुलिश ट्रेंड आप देख रहे हो, बेरिश ट्रेंड देख रहे हो। नंबर दो ये कि फिर within that trend relevant areas, key level, support resistance areas आपको पता हो कि वो सपोर्ट रेजिस्टेंस एरियाज आपने मार्क किए हो। फिर तीसरी एडेड कॉन्फर्मेशन आती है कैंडल्स की मुख्तलिफ शक्लों की कि अगर आपके रेलेवेंट मार्क्ड सपोर्ट लेवल के ऊपर मार्केट पुल बैक दे के ट्रेंड की डायरेक्शन में कीमतों के उठने का क्लू दे रही है तो फिर आप उस कैंडल की शक्ल को ट्रेड करते हो, because वो कैंडल की शक्ल आपको बताती है कि यहाँ पे आपका स्टॉप होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा सा हम ट्राई भी कर लेते हैं। मिसाल के तौर पे ये देखो, अब ये गोल्ड मार्केट अपनी स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हो, एक ऐसा स्ट्रक्चर आपको मिल रहा है कि जहाँ पे हर हाई पिछले हाई से नीचे आपको मिल रहा है। और इस बेरिश स्ट्रक्चर की सस्टेनेबिलिटी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस most recent lower high swing resistance area के ऊपर पड़ती है, जो बेसिकली एक जोन है 1947 से लेकर 1952, ये दो रेड लाइंस जो मैंने लगाई हैं। उसके बाद एक short term swing resistance area यहाँ पे ये वाला पड़ रहा है। अब हुआ बेसिकली क्या, मार्केट ने जब इस पर्टिकुलर लेवल को, जो कि पहले वाले बेरिश स्ट्रक्चर या ट्रेंड के अंदर एक ठीक ठाक रेजिस्टेंस एरिया था, मार्केट ने जब इस लेवल को अपसाइड के ऊपर ब्रेक करके ऐसे हाइज बनाना स्टार्ट कर दिए जो पिछले हाई से नीचे नहीं बल्कि ऊपर बन गए। इन हाइज को बनाने के बाद मार्केट ने डीपर पुल बैक दिया, कहां तक दिया, इन दो रेड लाइंस तक दिया, जो अब एक एक्सपेक्टेड सपोर्ट लेवल है, सपोर्ट एरिया है। क्यों क्यों? क्योंकि पहले वाले बेरिश स्ट्रक्चर में यही लेवल रेजिस्टेंस एरियाज थे, अपने ब्रेकआउट के बाद यही लेवल एक्सपेक्टेड सपोर्ट बन गए कि जिस सपोर्ट लेवल पर कीमतों के आने के बाद फॉल्स ब्रेक इवेंट हुआ, फॉल्स ब्रेक इवेंट के आने के बाद यहां पे अपसाइड के ऊपर मार्केट जाती है आपको नजर आई। अब समझने वाली बात क्या है, ये वो पर्टिकुलर सपोर्ट लेवल है कि जिस सपोर्ट लेवल के ऊपर जब भी कल को पुल बैक दे के मार्केट यहाँ पे कैंडल की ऐसी शक्ल बनाएगी जो शॉर्ट टर्म बुलिश ट्रेंड जो बना हुआ है इसकी डायरेक्शन में कीमतों के मजीद मूव होने का क्लू आपको दे, तो वो कैंडल की शक्ल को आप ट्रेड करते हो और वो कैंडल की शक्ल आपको बेसिकली स्टॉप प्लेसमेंट देती है। और वो कैंडल की शक्ल कौन सी होगी, वो तीन चार कैंडल्स की शक्लें हैं जो आने वाली क्लासेस के अंदर मैं हर शक्ल के ऊपर सेपरेट वीडियो बना के आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। समझ आ गई ये सारी कहानी है। उसके बाद मिसाल के तौर पे अब ये ट्रेंड मार्केट का बुलिश है, इस बुलिश ट्रेंड के अंदर यहां पे एक मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न है। अब ये चार कैंडल्स की ऐसी शक्लें बन गई हैं कि जिन कैंडल्स की शक्लों का अपसाइड ब्रेक आउट हमें ये बता रहा है कि मार्केट मजीद ऊपर जाना चाहती है, कि जिसके नतीजे में हमने बाय स्टॉप के साथ इसको इसके इनिशियल ब्रेकआउट को ट्रेड किया। बेसिकली अब ये अब ये भी एक कैंडल की शक्ल है जिसके ऊपर आने वाली वीडियो में डेडिकेटेड सेपरेट वीडियो बना के इस कैंडल की स्टिक पैटर्न को मैं डिस्कस करूंगा। अब ये चार कैंडल्स की शक्लें कैसे, 21 नवंबर की जो कैंडल है आप नोट करें, 22 नवंबर की कैंडल, 21 नवंबर की कैंडल, या मेरे माउस का कर्सर नोट करो, इसके हाई और लो के अंदर 22 नवंबर की कैंडल है, 23 नवंबर की कैंडल है, 24 नवंबर की कैंडल है। यानी ये तीन कैंडल्स 21 नवंबर की कैंडल के हाई और लो के अंदर है, which makes it a multiple inside bar pattern. Technical लफ्ज इसका मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न है। अब ये इनसाइड बार और मल्टीपल इनसाइड बार पैटर्न ऐसी कैंडल्स की शक्लें होती हैं कि जिस भी डायरेक्शन में ये पैटर्न ब्रेक हो, बुलिश या बेरिश, उसी डायरेक्शन में कीमतों के मजीद मूव होने का क्लू ये पर्टिकुलर पैटर्न देता है, अनलेस कि वो ब्रेक फॉल्स ब्रेक ना हो, कंफर्म ब्रेक हो। और बाय स्टॉप के साथ हम इसमें एंट्री लेते हैं। अब हमने देखना ये होता है कि ये कैंडल्स की शक्लें या ये पर्टिकुलर कैंडलस्टिक पैटर्न किस ट्रेंड के अंदर बना है, ये बुलिश में बना है, बेरिश में। यहां पे आप देखें गोल्ड मार्केट की एग्जांपल में ये बुलिश ट्रेंड के अंदर ये पर्टिकुलर कैंडल्स की शक्लें और ये कैंडलस्टिक पैटर्न बना है कि जिसके नतीजे में हम इस पैटर्न के बुलिश ब्रेकआउट को एक्सपेक्ट करके बाय स्टॉप के साथ अपसाइड के ऊपर यहां पे एंट्री लेंगे। और साथ ही साथ जब ये पैटर्न ट्रिगर होगा तो ना सिर्फ ये पैटर्न ट्रिगर होगा बल्कि इस बुलिश ट्रेंड के अंदर ये जो शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस है ये भी अपसाइड के ऊपर ब्रेक हो जाएगी। तो आप बात समझ रहे हैं मैं क्या कर रहा हूं कि आने वाली क्लासेस के अंदर जो कैंडल्स की मुख्तलिफ शक्लें, तीन चार इंपॉर्टेंट शक्लें हैं, उनके ऊपर डेडिकेटेड वीडियोस बना के मैं उन कैंडल्स की शक्लों को आपको एलैबोरेट एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन कैंडल्स की महज अकेली शक्लें काफ़ी नहीं है सक्सेसफुल ट्रेडिंग के लिए, पूरी कहानी आपको प्राइस चार्ट की पता होनी चाहिए। अभी जो मैंने आपके साथ गुफ्तगू की है इसमें तकरीबन पचास कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको मैंने डिप्लॉय करके आपके सामने ये गोल्ड का ऑपरेशन कर दिया है, गोल्ड मार्केट का, कि गोल्ड मार्केट नेक्स्ट क्या कर सकती है। ऑब्वियसली मार्केट के प्रेजेंट और पास्ट का पता होगा तो फ्यूचर फोरकास्ट करोगे ना।
है? गलती आप ये करते हो, चक्कर में पड़ जाते हो कि अच्छा ठीक है भाई आगे कल को मार्केट कहां जाएगी। नहीं, आज देखो आज कहां पे है, कल कहां से होके आई है, कल कहां से होके आई, आज कहां पे खड़ी है, तो पता लगेगा कल को कहां पे जा सकती है ये मार्केट। ठीक है, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आई होप आज की क्लास का आपको मजा आया होगा। ब्रीफ सी छोटी सी क्लास जिसके अंदर I want to build on this, एक बेस बनानी थी आपकी अगली क्लासेस के लिए। आज की क्लास बेसिकली एक बेस है जो मैंने बना दी है। अब आगे जब मैं आपको कैंडल्स की मुख्तलिफ शक्लों के ऊपर डिफरेंट सेशंस दूंगा आपको मजा आएगा। अच्छा, दूसरी दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें वो क्या, एक तो ये कि जितनी वीडियोस अपलोड हो रही हैं ट्रेडिंग कोर्स यूट्यूब के ऊपर, अपनी स्क्रीन पे अभी भी यूट्यूब चैनल मेरा देख रहे हो, और यहाँ पे प्लेलिस्ट्स के अंदर ये जो ट्रेडिंग कोर्स की प्लेलिस्ट है इसके अंदर जितनी भी वीडियोस अपलोड हो रही हैं इनको सीक्वेंस वाइज आपने देखना है, बिकॉज ये सीक्वेंस वाइज यहाँ पे प्लेस की गई हैं। पहली वीडियो अगर ए है, दूसरी बी है, तीसरी सी है, चौथी डी है, तो ये सीक्वेंस वाइज देखना है, तो फिर आपको मज़ा भी आएगा, आप समझ भी आएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप अभी से प्रोफेशनल लेवल के ऊपर लेके जाना चाहते हो अपने ट्रेडिंग करियर को और प्रोफेशनल लेवल पे काम सीखना चाहते हो, उसके लिए अपनी स्क्रीन पे मेरा डिस्कॉर्ड ग्रुप देख रहे हैं। पूरा ट्रेडिंग कोर्स यहाँ पे बिगिनर एडवांस लेवल सब कुछ पड़ा हुआ है। डेली बेसिस के ऊपर सिग्नल्स भी आपको दिए जाते हैं और रोजाना लाइव स्ट्रीम्स होती हैं जिनका हिस्सा बन के रेगुलर मार्केट वीडियो अपडेट आप ले सकते हो। हर मार्केट का डेडिकेटेड चैनल है जहाँ पे उस मार्केट से रिलेटेड twenty four seven update daily basis पर शेयर की जाती है। प्राइवेट ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपने मेरी ऑफिशियल Website syedaun.com पर जाकर ट्रेडिंग कोर्स एंड सिग्नल्स की टैब पे आपने क्लिक करना है। इस पेज को स्क्रॉल डाउन करोगे, इस पेज के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि आप मेरा प्राइवेट ट्रेडिंग और learning ग्रुप कैसे ज्वाइन कर सकते हो और हमारा सपोर्ट एडमिशंस व्हाट्सएप नंबर भी यहाँ पे दिया हुआ है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आप में से वो लोग जो मेरे प्रेफर्ड ब्रोकर के टर्मिनल पे अकाउंट ओपन करके एक ऐसे प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर, करना चाहते हैं जहां पे ना सिर्फ उनको क्रिप्टो करेंसी को ट्रेड करने को मिले बल्कि फॉरेक्स स्टॉक्स, कमोडिटी मार्केट्स और इंडिविजुअल स्टॉक्स में भी वो काम कर सके, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे प्रेफर्ड ब्रोकर का लिंक दिया हुआ है, जिस लिंक को इस्तेमाल करके अपना शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग अकाउंट आप रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आज के कंटेंट ने आपके वक्त में वैल्यू ऐड की हो, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाजत दें, अल्लाह हाफिज़।